गुड मॉर्निंग दोस्तों, सुबह की गर्मा गर्म चाय के साथ मैं हूं आपका दोस्त ऋतुराज। नया दिन है, नई सुबह है, तो नई जानकारियां भी होनी चाहिए। Current affairs के साथ, डेली का current affairs के साथ मैं आपके लिए लेकर आया हूं क्विज। सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलिए।
दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देख लेते हैं देश और दुनिया के इतिहास में 6 नवंबर के दिन क्या प्रमुख घटनाएं हुई थी, एक एक करके हम सारी जानेंगे। 6 नवंबर सन सत्रह में ब्रिटिश फौज ने मीर कासिम को हराकर पटना पर कब्जा कर लिया था। सन 1913 में महात्मा गांधी ने दक्षिण अफ्रीका में रंगभेद की नीतियों के खिलाफ the great मार्च का नेतृत्व किया था। सन उन्नीस सौ अंठानवे में अमेरिकी राष्ट्रपति बिल क्लिंटन ने डेंड्राइट क्षेत्र को ऑटोमोबाइल राष्ट्रीय स्मारक क्षेत्र घोषित किया था। सन उन्नीस सौ अंठानवे में ही सियाचिन में युद्ध विराम का भारत का प्रस्ताव पाकिस्तान को नामंजूर करना पड़ा। मतलब यहाँ पे जो सियाचिन में जो युद्ध विराम भारत ने जो प्रस्तावित किया था उसको पाकिस्तान ने नामंजूर कर दिया था। सन उन्नीस सौ निन्यानवे में ऑस्ट्रेलिया ने ब्रिटानी या ब्रितानी राजतंत्र को नहीं ठुकराने का फैसला किया था। सन 2004 में रूस ने क्योटो करार की पुष्टि करी थी। तो दोस्तों ये तो हो गया हमारा आज की डेट में 6 नवंबर के दिन क्या प्रमुख घटनाएं हुई थी सारी हमने देख ली। अब हम वापस आए थे अपने current affairs की क्विज की तरफ। तो क्वेश्चन है यहाँ पे, पद्म पुरस्कार से सम्मानित वायलिन वादक का हाल ही में 92 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है, आपको उनका नाम बताना है क्या है। ऑप्शन है टी एन कृष्णन, सोनल मान सिंह, अम्बी सुब्रमण्यम या फिर कला रामनाथ सिंह। चलिए इसका आंसर आप मुझे कमेंट में दीजिए क्या रहने वाला है। पद्म पुरस्कार से सम्मानित वायलिन वादक का हाल ही में 92 वर्ष की उम्र में निधन हो गया, आपको इनका नाम बताना है। ऑप्शन है टी एन कृष्णन, सोनल मान सिंह, अम्बी सुब्रमण्यम या फिर कला रामनाथ। दोस्तों आपसे निवेदन है, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए, जिससे आपको आने वाले समय में नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलते रहे, क्योंकि हमारी क्लास जो है वो रेगुलर रहती है, डेली क्लास रहती है और आपको वीडियो रोज़ सुबह पाँच से लेकर छः के बीच में आपको डेली मिलेगा, जिससे कि हमको हमारा जो current affairs है वो डेली मजबूत होता चलेगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन है, पद्म पुरस्कार से सम्मानित वायलिन वादक का हाल ही में 92 वर्ष की उम्र में निधन हो गया, आपको उनका नाम बताना है।
चलिए और चलिए इनका नाम है टी एन कृष्णन जी। वायलिन वादक और पद्म पुरस्कार से सम्मानित टी एन कृष्णन का 2 नवंबर 2020 को कृष्णन चेन्नई, तमिलनाडु में निधन हो गया। वे 92 वर्ष के थे। वे पद्म विभूषण एवं पद्म विभूषण, पद्म भूषण एवं पद्म विभूषण सहित अन्य कई पुरस्कारों से सम्मानित हो चुके थे। कृष्णन बचपन से ही विलक्षणी प्रतिभा के धनी थे। टी एन कृष्णन का जन्म सन 1928 में केरल के त्रिपु त्रिपुत्रापुरी में हुआ था। उनके पिता का नाम ए नारायण कृष्णन और माँ अम्मिली अम्माल था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने हाल ही में वायु गुणवत्ता सुधारने की दिशा में काम करने के लिए कितने राज्यों को 2200 करोड़ रुपए 2200 करोड़ रुपए की पहली किस्त जारी की है? चलिए इसका आंसर दीजिए कमेंट में। केंद्र सरकार ने हाल ही में वायु गुणवत्ता सुधारने की दिशा में काम करने के लिए कितने राज्यों को 2200 करोड़ रुपए की पहली किस्त जारी की है? ऑप्शन है आपका 10, 12, 15 या फिर 20। केंद्र सरकार ने हाल ही में वायु गुणवत्ता सुधारने की दिशा में काम करने के लिए कितने राज्यों को दो हज़ार दो सौ दो हज़ार दो सौ करोड़ या फिर बोल सकते हैं 2200 करोड़ रुपए की पहली किस्त जारी की है? चलिए इसका आंसर है 15। केंद्र सरकार ने दो नवंबर दो नवंबर सन 2020 को वायु गुणवत्ता सुधारने की दिशा में काम करने के लिए 15 राज्यों को 2200 करोड़ रुपए की पहली किस्त जारी की है। इस राशि से लाभान्वित होने वाले राज्यों को वायु गुणवत्ता सुधारने के कदम उठाने में मदद मिलेगी। यह स्थानीय निकायों की क्षमता बढ़ाने में भी सहायता करेगी। इन 15 राज्यों में महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, गुजरात, कर्नाटक, मध्य प्रदेश और राजस्थान भी जो मुख्य प्रमुख बड़े शहर, बड़े राज्य हैं, उनके नाम यहाँ पर मैंने आपको बता दिए। इसके अलावा अन्य 15 राज्य भी हैं यहाँ पर जिनको केंद्र सरकार ने दो हज़ार दो सौ बाईस, सॉरी, बाईस सौ करोड़ रुपए, दो हज़ार दो सौ करोड़ रुपए की किस्त जारी करके पहले किस्त देकर वायु गुणवत्ता में सुधार करने के लिए जो एयर प्यूरिफिकेशन है, एयर की जो क्वालिटी है उसको सुधार करने के लिए जो काम कर रही है स्टेट, उनको पैसा देने की यहाँ पे बात करी है यहाँ पे। चलिए आगे बात करेंगे, हाल ही में किस देश ने गिलगित बाल्टिस्तान को प्रांतीय दर्जा देने के पाकिस्तान के फैसले को खारिज कर दिया है? अभी हाल ही में पाकिस्तान ने गिलगित बाल्टिस्तान को प्रांतीय दर्जा देने का मतलब अपने प्रांत का दर्जा देने के लिए पाकिस्तान ने यहाँ पर फैसला किया था। किस देश ने इसको सिरे से खारिज कर दिया है आपको बताना है। ऑप्शन है आपके पास नेपाल, चीन, बांग्लादेश या फिर भारत। हाल ही में किस देश ने गिलगित बाल्टिस्तान को प्रांतीय दर्जा देने के पाकिस्तान के फैसले को पूरी तरह से खारिज कर दिया है?
चलिए इसका आंसर है भारत। भारत ने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान के गिलगिट बाल्टिस्तान को अंतरिम प्रांत का दर्जा देने की घोषणा किए जाने का विरोध किया है। पाकिस्तान सरकार ने 1 नवंबर सन 2020 को गिलगिट पाकिस्तान को गिलगिट बाल्टिस्तान को अस्थायी प्रांत का दर्जा देने की घोषणा की थी। भारत ने इस कड़ी पर इस पर कड़ी आपत्ति जताई है। गिलगिट बाल्टिस्तान जम्मू कश्मीर के उत्तर पश्चिमी में स्थित अत्यधिक ऊंचाई वाला एक पहाड़ी क्षेत्र है। यह जम्मू यह क्षेत्र जम्मू और कश्मीर के पूर्ववर्ती रियासत का एक हिस्सा था, किंतु सन उन्नीस सौ सैंतालीस में कश्मीर पर पाकिस्तानी सेना के आक्रमण के बाद से ये क्षेत्र पाकिस्तान के नियंत्रण में है। तो यहाँ पर पाकिस्तान बता रहा है कि ये जो क्षेत्र है हमारा क्षेत्र है और यहाँ पे हमारा कब्जा रहेगा। ये बात यहाँ पर पाकिस्तान ने बोली थी, जिसका भारत सरकार ने पूरी तरह से सिरे से खारिज कर दिया है कि आपने जो दावा कर रहे हो, प्रांतीय दर्जा देने की बात कर रहे हो, ये पूरी तरह से गलत है। इसके लिए इस टॉपिक के ऊपर मैं पूरा आपको आर्टिकल लेकर आऊँगा, आप निश्चिंत रहिए। आपको इन क्वेश्चंस के बाद में पूरा आर्टिकल मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा कि एक्चुअल में गिलगिट बाल्टिस्तान वाला जो मैटर है वो है क्या। चलिए आगे बात करते हैं। भारतीय रेलवे ने हाल ही में किस अभियान की शुरुआत के लिए जिससे ट्रेन में अकेली महिलाओं को यात्रा के दौरान पूर्ण सुरक्षा एवं हर संभव सहायता प्रदान करने का मदद मिलेगी, इसको लेकर क्या संकल्प लिया है? ऑप्शन है आपके पास मेरी सहेली, मेरी प्रतिज्ञा, मेरी मेरी हिम्मत प्रतिज्ञा या फिर मेरा देश। चलिए इसका आंसर आप मुझे कमेंट में दीजिए क्या रहने वाला है कि भारतीय रेलवे ने किस अभियान की शुरुआत की है जिसमें ट्रेन में अकेली महिला यात्रा के दौरान पूरी तरह से सुरक्षित रहे, यह हर संभव सहायता प्रदान करने के लिए रेलवे खड़ा रहेगा तत्पर। तो आपको बताना है उस अभियान का नाम क्या है। चलिए इसका आंसर है मेरी सहेली। भारतीय रेलवे ने महिलाओं की सुरक्षा के लिए मेरी सहेली अभियान की शुरुआत की है, जिससे ट्रेन में अकेली महिला को यात्रा के दौरान पूर्ण सुरक्षा एवं हर संभव सहायता प्रदान करने का संकल्प लिया है। रेल मंत्रालय ने उन महिला यात्रियों को रक्षा और सुरक्षा प्रदान करने के उद्देश्य से मेरी सहेली पहल शुरू करने का यह फैसला किया, जो अपनी पूरी यात्रा के लिए शुरुआती स्टेशन से गंतव्य स्टेशन तक ट्रेनों से यात्रा करेगी। इस पहल से ट्रेन के छोटे या लंबे मार्गों की मार्गों से यात्रा करने वाली महिला यात्रियों के बीच सुरक्षा की भावना पैदा होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मूल की प्रियंका राधाकृष्णन को हाल ही में किस देश में मंत्री बनाया गया है? चलिए इसका आंसर आप मुझे दीजिए कमेंट में क्या रहने वाला है। भारतीय मूल की प्रियंका राधाकृष्णन को हाल ही में किस देश के मंत्री के रूप में चुना गया है? ऑप्शन है आपका जापान, चीन, न्यूजीलैंड या फिर रूस। चलिए इसका आंसर आप मुझे कमेंट में दीजिए क्या रहने वाला है। भारतीय मूल की प्रियंका राधाकृष्णन को हाल ही में किस देश में मंत्री पद के लिए चुना गया है?
चलिए इसका आंसर आप मुझे कमेंट में दीजिए। यह हमारे लिए भारत के एक गौरव की बात है कि भारतीय मूल की एक महिला को किस देश के मंत्री पद में चुना गया है। चलिए इसका आंसर है न्यूजीलैंड। भारतीय मूल की प्रियंका राधाकृष्णन ने हाल ही में न्यूजीलैंड में मंत्री के रूप में शपथ ली और वह न्यूजीलैंड की मंत्रिमंडल में शामिल होने वाली पहली भारतीय बन गई हैं। प्रियंका मूल रूप से केरल की रहने वाली हैं, न्यूजीलैंड के ऑकलैंड में रहती हैं। न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री जैसिंडा आर्डन ने अपने मंत्रिमंडल में पाँच नए मंत्रियों को शामिल किया, जिसमें प्रियंका का नाम भी शामिल है। मुंबई पोर्ट ट्रस्ट का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है? ऑप्शन आपके पास राहुल सचदेवा, कमल अग्रवाल, राजीव जलोटा या फिर नितिन जलोटा। चलिए इसका आंसर आप मुझे कमेंट में दीजिए क्या रहने वाला है। मुंबई पोर्ट ट्रस्ट का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है? दोस्तों आपसे मेरा फिर से निवेदन है, अगर आप इस वीडियो में नए हैं और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए और साथ ही साथ में अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक जरूर करिए। और दोस्तों अगर आपको इन क्वेश्चंस के आंसर आते हैं तो प्लीज़ कमेंट में आंसर जरूर देते चलिए। और साथ ही साथ में दोस्तों अगर आप किसी भी प्रकार का कोई सुझाव देना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट में मुझे बताइए, मैं उस कोशिश करूंगा उस सुझाव को आगे बढ़ाने के लिए। चलिए तो यहाँ पे इसका आंसर क्या रहने वाला है? इसका आंसर है राजीव जलोटा। भारतीय प्रशासनिक सेवा IAS अधिकारी राजीव जलोटा को मुंबई पोर्ट ट्रस्ट का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। इस संबंध में केंद्रीय मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति द्वारा केंद्रीय प्रतिनियुक्ति के लिए आदेश जारी कर दिया गया। इसके पूर्व अध्यक्ष संजय भाटिया के 31 जुलाई को सेवानिवृत्त होने और महाराष्ट्र के लोकायुक्त के रूप में नियुक्त किए जाने के बाद एमबीटी पद जो है वो खाली था, अध्यक्ष पद जो खाली पड़ा था। कहने का मतलब ये हो गया कि राजीव जलोटा जी को अभी नियुक्त किया गया। इसके पहले इसके जो अध्यक्ष थे कौन थे? मुंबई पोर्ट ट्रस्ट जिसको बोला जाएगा, इसके अध्यक्ष कौन थे? संजय भाटिया जी थे। 31 जुलाई को वे सेवानिवृत्त हो गए और साथ ही साथ में महाराष्ट्र के लोकायुक्त के रूप में इनको नियुक्त भी कर दिया गया था। इसके बाद लगातार ये पद जो था M B T, M B P T जिसको बोला जाएगा, मुंबई पोर्ट ट्रस्ट बोला जाएगा, क्या अध्यक्ष का पद खाली पड़ा हुआ था। अब यहाँ पर राजीव जलोटा जी की नियुक्ति कर दी गई है। चलिए आगे बात करेंगे राजस्थान और किस किस देश की राज्य सरकार, सॉरी राजस्थान और किस देश की राज्य सरकार ने हाल ही में कोरोना वायरस का हवाला देते हुए दिवाली पर होने वाली पटाखों की बिक्री और आतिशबाजी पर प्रतिबंध लगा दिया है। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंजेस करना पड़ेगा। राजस्थान और किस राज्य सरकार है यहाँ पे, सॉरी ये थोड़ा सा मिसप्रिंट है, थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है।
ये देश अलग है यहाँ पे। चलिए, राजस्थान और किस राज्य सरकार ने हाल ही में कोरोना वायरस का हवाला देते हुए दिवाली पर होने वाली पटाखों की बिक्री एवं आतिशबाजी पर प्रतिबंध लगा दिया है? ऑप्शन है आपके पास बिहार, झारखंड, कर्नाटक या फिर उड़ीसा। चलिए इसका आंसर आप मुझे कमेंट में दीजिए क्या रहने वाला है। राजस्थान और किस देश किस राज्य सरकार ने हाल ही में कोरोना वायरस का हवाला देते हुए दिवाली पर होने वाली पटाखों की बिक्री पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा, लगा दिया है? चलिए इसका आंसर है उड़ीसा। राजस्थान और उड़ीसा की राज्य सरकारों ने कोरोना वायरस का हवाला देते हुए दिवाली पर होने वाले पटाखों की बिक्री एवं आतिशबाजी पर प्रतिबंध लगा दिया है। राजस्थान पटाखे बेचने वाले दुकानदार पर दस हजार रुपये और पटाखों का उपयोग करने या अनुमति देने वाले व्यक्ति को दो हजार रुपये का जुर्माना लगाएगा। उड़ीसा सरकार ने कोविड नाइन्टीन महामारी की स्थिति को पटाखों से बचने, पटाखों से होने वाले हानिकारक प्रभावों का हवाला देते हुए दस से लेकर तीस नवंबर दो हज़ार बीस तक पटाखों की बिक्री एवं इस्तेमाल पर रोक लगा दी है। इसी के साथ साथ ही एक नई खबर यहाँ पे आ रही है। मध्य प्रदेश सरकार ने भी यहाँ पे पटाखों की इंपोर्ट करने की बात करी है। यहाँ पे चाइनीज जो पटाखे हैं, चाइनीज पटाखों की बिक्री पर रोक लगा दी है। हम मध्य प्रदेश सरकार यहाँ पे चाइनीज पटाखे बस नहीं फोड़ेगी, बाकी आप देश के कोई भी पटाखे लेके आइए, आप यहाँ फोड़ सकते हैं। तो यहाँ पे हमने दो चीज़ देख, देख ली यहाँ पे कि उड़ीसा सरकार और राजस्थान सरकार, इन दोनों ने मिलकर पटाखों की टोटल, टोटल प्रतिबंध लगा दिया, पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया कि यहाँ किसी भी प्रकार का कोई पटाखा नहीं फोड़े जाएंगे और साथ ही साथ में ना ही बेचे जाएंगे। परंतु मध्य प्रदेश सरकार ने यहाँ पर अभी हाल ही में जो आदेश जारी किया है उसके हिसाब से चीनी पटाखों पर प्रतिबंध लगाया गया। अब देखिए, हो सकता है कि मध्य प्रदेश सरकार भी प्रतिबंध लगा सके, पूरी तरह से हो सकता है। तो देखते हैं यहाँ पे जो भी होगा। हाल ही में किस आईआईटी संस्थान ने कोविड नाइन्टीन वायरस के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए आईआईटीएम कोविड गेम विकसित किया है? चलिए इसका आंसर आप मुझे कमेंट में दीजिए क्या रहने वाला है। किस आईआईटी संस्थान ने कोविड नाइन्टीन के जागरूकता के बारे में आईआईटीएम कोविड गेम नाम का कोविड गेम जो है वो विकसित किया है? ऑप्शन है आपका IIT Madras, IIT Delhi, IIT Kharagpur या फिर आईआईटी दिल्ली। सॉरी, यहाँ पे दो बार आईआईटी दिल्ली छप गया है, यहाँ पे आईआईटी रुड़की कर लीजिए यहाँ पे। तो आपको बताना है यहाँ पे कौन से आईआईटी संस्थान ने कोविड नाइन्टीन वायरस के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए आईआईटीएम कोविड गेम विकसित किया है।
चलिए इसका आंसर है आईआईटी मद्रास, क्योंकि यहाँ से गेम के नाम से ही आपको समझ में आ गया होगा आईआईटीएम, आईआईटीएम से मतलब यहाँ पे मद्रास हो गया। तो आईआईटी मद्रास ने कोविड नाइन्टीन वायरस के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए आईआईटीएम कोविड गेम विकसित किया है। यह गेम मुख्य रूप से बच्चों पर केंद्रित है। यह गेम एक ब्राउज़र आधारित सॉफ्टवेयर है। तो यह जो गेम जो है एंड्रॉयड ऐप पर नहीं चलने वाला है, ये आप ब्राउज़र पे ही खेलना पड़ेगा आपको, और इससे किसी भी डिवाइस पर भी खेला जा सकता है। मतलब ये आप एंड्रॉयड डिवाइस पर भी खेल सकते हो, परंतु आपको इसको ब्राउज़र के थ्रू खेलना पड़ेगा। ये एक इंडिविजुअल कोई ऐप नहीं है जो कि आपको प्ले स्टोर पर नहीं मिलने वाला है। यह जो गेम जो है बारह विभिन्न भारतीय भाषाओं जैसे संस्कृत, तमिल, कन्नड़, तेलुगु, उड़िया, मराठी, मलयालम, हिंदी, गुजराती, बंगाली, असमिया और पंजाब भाषा में भी उपलब्ध रहने वाला है। तो यहाँ पर भारतीय संस्थान जो है, आईआईटी संस्थान जो है, इसने एक कोविड नाइन्टीन वायरस की जागरूकता के बारे में एक गेम विकसित किया जो कि मुख्य रूप से बच्चों पर केंद्रित है, क्योंकि बच्चे ही हमारे जो होते हैं जिनको हमको समझाना है। हम बच्चों को समझाएंगे तो वो बच्चे ही अपने जो, जो पेरेंट्स हैं, जो मान लीजिए जो उनके पेरेंट्स नहीं पढ़ पा रहे हैं, अगर नहीं समझदार हैं ज़्यादा या पिछड़े हुए हैं या फिर ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, तो वो बच्चे अपने पेरेंट्स को समझा सकते हैं। क्योंकि बच्चों का दिमाग जो होता है वो एक कच्चे घड़े के जैसा होता है। उनको हम जैसा समझाएंगे, जैसा हम उनको शिक्षा देंगे, वो जल्दी कैच कर लेते हैं। तो यहाँ पर आईआईटी संस्थान ने, आईआईटी मद्रास संस्थान ने एक गेम विकसित किया जो कि मुख्य रूप से बच्चों पर केंद्रित रहेगा। बच्चों को जागरूकता फैलाने के लिए यहाँ पे बात करी गई है। बच्चे सीखेंगे और फिर आगे ये बच्चे दूसरों को आगे प्रमोट करेंगे। चलिए आगे बात करेंगे किस राज्य किस राज्य में हाल ही में सौर ऊर्जा से चलने वाली भारत की पहली लघु ट्रेन का उद्घाटन किया गया। चलिए इसका आंसर आप मुझे कमेंट में दीजिए क्या रहने वाला है। किस राज्य सरकार ने हाल ही में सौर ऊर्जा से चलने वाली भारत की पहली लघु ट्रेन का, एक शॉर्ट ट्रेन जो है उसका उद्घाटन किया है। ऑप्शन है गुजरात, बिहार, उत्तर प्रदेश या फिर केरल। चलिए इसका आंसर आप मुझे कमेंट में दीजिए क्या रहने वाला है। किस राज्य सरकार ने सौर ऊर्जा से चलने वाली भारत की पहली लघु ट्रेन का आविष्कार किया है? चलिए इसका आंसर है केरल। केरल के मुख्यमंत्री पिरानी विजयन ने वैली टूरिस्ट विलेज विलेज और सौर ऊर्जा से चलने वाली भारत की अपनी तरह की पहली लघु ट्रेन का उद्घाटन किया। यह रेलगाड़ी विशेष रूप से बच्चों के लिए आकर्षण का केंद्र होगी। यह 60 करोड़ रुपए की लागत वाली परियोजनाओं का हिस्सा है। इस लघु ट्रेन में पूरी तरह से सुसज्जित रेल प्रणाली की सभी विशेषताएं हैं, जिसमें एक सुरंग स्टेशन और एक टिकट कार्यालय भी शामिल है। तो यहाँ पर सौर ऊर्जा से चलने वाली एक शॉर्ट ट्रेन, लघु ट्रेन का उद्घाटन किया गया है, जो कि पूरी तरह से टोटली सौर ऊर्जा से चलने वाली है। यहाँ पर ट्रेन के अलावा स्टेशन, टिकट घर और सुरंग भी शामिल है। और टोटल इसमें जो कॉस्ट आया है वो कितना आया है? साठ करोड़ रुपए का कॉस्ट आया है केरल में। चलिए आगे बात करेंगे। हाल ही में किस राज्य ने, किस राज्य में भारत की पहली सी प्लेन सेवा, सी प्लेन सेवा शुरू की है? चलिए इसका आंसर आप मुझे कमेंट में दीजिए क्या रहने वाला है। सी प्लेन सर्विस जो है शुरू करने वाला ऐसा कौन सा राज्य है जो पहला है यहाँ पे? ऑप्शन है आपके पास कर्नाटक, बिहार, गुजरात या फिर पश्चिमी बंगाल। चलिए इसका आंसर है गुजरात। प्रधानमंत्री मोदी जी ने स्टैच्यू ऑफ यूनिटी को अहमदाबाद में साबरमती रिवर फ्रंट से जोड़ने वाली सी प्लेन सेवा का उद्घाटन किया। इस विमान में 19 लोगों के बैठने की व्यवस्था है। लगभग 200 किलोमीटर की दूरी को सी प्लेन के जरिए लगभग 40 मिनट में तय किया जा सकेगा। तो यहाँ पर प्रधानमंत्री मोदी जी ने एक को एक बहुत बड़ी एक और योजना का शुभारंभ किया यहाँ पर, जहाँ पर साबरमती रिवर फ्रंट से जोड़ना है जिसका काम, और ये सी प्लेन सुविधा जो रहेगी इसमें 200 किलोमीटर की जो दूरी रहेगी उसको सी प्लेन के थ्रू मात्र 40 मिनट में तय किया जा सकता है। और इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया है। कब किया है? स्टैच्यू ऑफ statue of unity के पास सन इकत सॉरी इकतीस अक्टूबर को सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की जयंती पर। तो दोस्तों ये तो हमने देख लिया Current Affairs के क्विज हम देख लिए। अब हम कुछ आर्टिकल्स देख लेते हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। भारत ने गिलगित बाल्टिस्तान को प्रांतीय दर्जा देने के पाकिस्तान के फैसले को खारिज कर दिया। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि हम उन आर्टिकल्स को भी स्टडी करेंगे जो मैं आपको बताया था स्टार्टिंग में क्वेश्चन में लेके आया था। तो इस आर्टिकल को हम स्टडी करते हैं डिटेल में। भारत ने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान के गिलगित बाल्टिस्तान को अंतरिम प्रांत का दर्जा देने की घोषणा किए जाने का विरोध किया है। पाकिस्तान सरकार ने 1 नवंबर सन 2020 को गिलगित बाल्टिस्तान को अस्थायी प्रांत का दर्जा देने की घोषणा की थी, परंतु भारत ने इस पर बड़ी कड़ी आपत्ति जताई है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अनुराग श्रीवास्तव ने कहा कि इस्लामा इस्लामाबाद के अवैध और जबरन कब्जे वाले भारतीय क्षेत्र के एक हिस्से में बदलाव लाने के पाकिस्तान के किसी भी प्रयास को भारत दृढ़ता से खारिज करता है और पड़ोसी देश से तत्काल उस इलाके को खाली करने के लिए कहता है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान द्वारा 1 नवंबर सन 2020 को गिलगित बाल्टिस्तान गिलगित के बारे में कहा गया कि गिलगित में कहा गया कि उनकी सरकार ने गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र को अस्थायी प्रांत का दर्जा देने की घोषणा की थी। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने कहा कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जम्मू कश्मीर के भारत संघ में वैध, पूर्ण और अटल विलय की वजह से तथाकथित गिलगित बाल्टिस्तान समेत केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर और लद्दाख भारत का अभिन्न अंग है।
अब ये जो गिलगिट बाल्टिस्तान बार बार आप सुन रहे होंगे, इसके बारे में जान लेते हैं ये है क्या परेशानी। गिलगिट बाल्टिस्तान जम्मू कश्मीर के उत्तर पश्चिम में स्थित अत्यधिक ऊंचाई वाला एक पहाड़ी क्षेत्र है। यह क्षेत्र जम्मू और कश्मीर के पूर्ववर्ती रियासत का एक हिस्सा था, किंतु सन उन्नीस सौ सैंतालीस में कश्मीर पर पाकिस्तानी सेना के आक्रमण के बाद यह क्षेत्र पाकिस्तान के नियंत्रण में है। पाक अधिकृत कश्मीर पीओके और गिलगिट बाल्टिस्तान दोनों अलग अलग इलाके हैं, जबकि भारत इन्हें जम्मू कश्मीर का एक हिस्सा मानता है। गिलगिट बाल्टिस्तान भारत और पाकिस्तान के बीच एक विवादित क्षेत्र है। हालांकि ऐतिहासिक साक्ष्यों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि यह क्षेत्र कानूनी तौर पर भारत का हिस्सा है, परंतु यहाँ पर पाकिस्तान ये बोलता है कि हमने इसको ऑक्यूपाई करके रखा है, जिसको बोला जाता है ना पाक अधिकृत कश्मीर, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, ये उसका हिस्सा है। वर्तमान में गिलगिट बाल्टिस्तान के पास सीमित शक्तियों वाली एक विधानसभा है। यह पाकिस्तान सरकार द्वारा कश्मीर एवं गिलगिट बाल्टिस्तान मामलों के मंत्रालय द्वारा प्रशासित की जाती है। तो यहाँ पर अभी टोटल कंट्रोल जो है पाकिस्तान का है गिलगिट बाल्टिस्तान पर। उसके बाद हम अभी बोल रहे हैं कि हमने ये बोला है, जो जैसा कि इमरान खान जी बोल रहे हैं कि ये जो गिलगिट बाल्टिस्तान है इसको हम एक स्वतंत्र एक अलग से प्रांत की घोषणा कर रहे हैं। इसको लेके भारत सरकार ने इसका कड़ा विरोध किया है। चलिए आगे बात करते हैं। केंद्र सरकार ने दिसंबर जनवरी में दो सप्ताह का शीतकालीन अवकाश सॉरी शीतकालीन सत्र आयोजित करने की बात करी है संसद में। केंद्र सरकार ने इकतीस दिसंबर सन 2020 से संसद के दो सप्ताह के शीतकालीन सत्र को आयोजित करने की योजना बनाई है। दस नवंबर सन 2020 को बिहार राज्य बिहार विधानसभा के चुनाव परिणाम निकलने के बाद इस संबंध में अंतिम निर्णय लिया जाएगा। केंद्र की यह उम्मीद है कि नवंबर के तीसरे सप्ताह तक बिहार में नई सरकार की गठन और शपथ ग्रहण समारोह सहित बिहार विधानसभा चुनाव सभी और की सारी औपचारिकताएं पूरी हो जाएंगी। इसके बाद हम फ्री हो जाएंगे और फिर हम दिसंबर और जनवरी में दो सप्ताह के शीतकालीन सत्र को आयोजित करने के बारे में हम निर्णय लेंगे। चलिए आगे बात करेंगे इसकी कुछ विशेषताएं क्या रहेंगी। संसद का शीतकालीन सत्र जो है वो आमतौर पर नवंबर के तीसरे सप्ताह में शुरू होता है। इस साल यह सत्र दिसंबर के तीसरे सप्ताह तक स्थगित कर दिया जाता है, कर दिया सकता है। इस वर्ष संसद के शीतकालीन सत्र बारह सॉरी इक्कीस दिसंबर सन 2020 और 2 जनवरी 2021 के बीच होने की संभावना है, जबकि संसद का बजट जो है वो 30 जनवरी को आयोजित किया जा सकता है। ऐसा पहली बार नहीं हुआ है जब भारत की संसद का शीतकालीन सत्र जो है वो दिसंबर के महीने में शुरू होगा और जनवरी के पहले सप्ताह सप्ताह में समाप्त होगा।
भारत की सोलहवीं लोकसभा का शीतकालीन सत्र भी दिसंबर में आयोजित किया गया था, जो कि 8 जनवरी उन्नीस सौ, सॉरी, 2019 तक चला था। संसद में, संसद ने 23 दिन के बाद फिर से बजट सत्र के लिए बैठक की थी। हालांकि वर्तमान तिथियां अस्थायी हैं। सरकार इसके पहले, पहले मंत्रालयों द्वारा प्रस्तावित विधियां एजेंडे की समीक्षा करेगी और फिर इस संबंध में अंतिम निर्णय लेगी।
हमारा क्या आज का Current Affairs. नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे, कल की क्लास में मैं डेली आपके लिए लेके आने वाला हूँ, डेली हमारी क्लास रहने वाली है। कल हम फिर पढ़ेंगे कल का Current Affairs और सारी चीजों को जानेंगे। आशा करता हूँ आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। हमारी क्लास रेगुलर चल रही है, मैथ्स की क्लास भी हमारी रेगुलर चल रही है, साइंस भी चल रही है, सारी क्लासेस हमारी रेगुलर चल रही हैं। Thank you.